हो हेलो फ्रेंड से हम आज फिर हम आये हैं मित्र आज ब मित्रहट वेयर बुवन गुई बतायें कि क्यों आज कौन से प्रोड़क्ट का हमें ब्रीफ कंगे तो चलिए स्टार्ट करों य॥ हमारे पास accepted काड़ी से लेकर आप देख सकते हैं बड़े से बड़े भी हम कहानी सब्सक्राइब चलती का नाम गाड़ी तो हमारे पास सलूशंज है गाड़ी को सिर्फ आपकी चीज़ों को मूव आण करना स्मूथ भी मूव आण करना फरिश में निशान मिना चड़े तो उसके लिए हमा पास रेंज होती है आए इनके बारे में वन बाई वन हम फॉलो करते हैं अब हमने देखा होगा बहुत टाइम पर हमें किचन के अंदर कोई ऐसा ड्रॉर होता है इसमें चानल की फिजिबिल्टी नी बैठती क्योंकि नीचे चानल की उपर पानी गिरता है कई बार कई बार चानल की फिजिबिल्टी नी बनती तो वहां पर हमारे काम आते हैं यह वाला वील एक चोटा सा वील है और फिफ्टीन रुपीज की रेंज के अंदर आता है है विच इस हाइली डुरेबल आप देखिए इसकी जो है मेस की शील्ड बनी हुई है कोटिंग और रुख्या तक यह आपके approximately cost इसकी 150 रुपीज फर 4 सेट्स आ जाती है फिर कोई कहता है कि हमें gas cylinders के लिए wheels चाहिए gas cylinders के लिए पीछे जो बनती है वो सारे manufacturers को हमी supply करते हैं अब यह वाला set of 4 ऐसे चार सेट्स आपको मिलते हैं only 4 रुपीज 100 रुपीज की रेंज के अंदर यह वाला और बहुत आइंप आपने देखा अगर ट्रॉली के wheels जो cylinder पर लगते हैं वो यह वाले भी लगे होते हैं maximum number of times अब यह वाले वीज के अंदर आगर आप देखें इसमें बहुत सारी variety on range है different different pricing पर यह सेट होता है approximately 190 रुपीज यह होता है 220 रुपीज सेट का rate बतार है वह सेट मतलब 4 पीसे 220 पर 4 पीसे this is 190 पर 4 पीसे इसके अंदर एक जो सबसे premium quality आते हैं जो हम लोगों को recommend करते हैं पर suppliers जारतर cost cutting के लिए ही वाला लगाते हैं तो यह वाला जो wheel आता है 280 रुपी pieces अब कई बर किसी को होता है कि हमारी जो cylinder है वो slant पर है तो इसकेस में हमारे पास यह वाला product जो आता है इसके अंदर ब्रेक होता है अगर आपको product को रोकना है तो इसमें brake लापके fit हो जाती है जिससे आपका पूरा को पूरा जो wheel है वो jam हो जाता है unmovable हो जाता है तो this is with brake sixer की अगर हम बात करें sixer में हमारे पास और जो जाला तर चलते हैं जिसमें हम heavy duty sixer मतलब 6 wheels के साथ sixer means 6 wheel ठीक है तो इसके अंदर हमारे पास कई varieties इस तरीके से आती है यह lightweight जो commercial use होता है यह domestic किसे ने trolley को सिर्फ उपर आगे पीछे करना है अगर आपने जैसे 8 की आपकी व पाता तो दूरेबल लोग यह वाली चीज लगाते हैं अब हमें की बार क्या होता है we need to rotate also तो इसमें special एक revolving की series आ जाती है ताकि आपका wheel जो है वो rotate हो सके प्राइजिंग की बात करें यह भी चार पीस का जो set होता है वो आता है 170 रुपीस का यह किसी company के है दिसे क्लफ़ा क्लाशिका company बहुत heavy duty wheels है यह यह आते हैं 350 रुपीस के 4 sets और revolving में इसके cost आ जाती है 450 रुपीस for 4 pieces ऐसे 4 sets आ जाएंगे इसके अंदे फिर यह बड़े खा क्या है कई बार हमारा surface बहुत rough होता है कई counter room में हम कहते हैं कि counter जो है वह बहुत जड़ा polished surfaces पे नहीं है तो उस case में आते हैं आपके top wheel इनकी अगर हम cost देखें बहुत heavy wheels है यह तो यह वाले जो वील्स है प्रॉक्सिमेटली 125 रुपीस पर पीस होता है यह वाला और अगर हम हम बात करें इस वाले वील की इसकी cost approximately 150 रुपीस पर इसके साब से होता है बहुत heavy duty and solid wheels है इनका अगर आप mechanism देखें इसमें यहां पे भी rotation है और बड़ा ही easy to move होते है कि कि किसी भी तरीके का अगर हमारे पास यहां पर कोई counter पथर आता है adapt होके अपने आप हमारे motion न रुप पए next अब हम आते हैं तीन इंची वील पे जितनी भी अगर आप किसी भी शोरूमस में जाते हैं वहां पे heavy duty fridge लगे होते हैं या counters लगे होते हैं सबसे जाला चलने वाला यह वाला wheel होता है यह बड़ा cost effective wheel है इसकी pricing approximately 300 to 350 रुपीस होती है for four pieces next अगर हम कहते हैं कि हमें बहुत heavy load डालना है तो हमारे पास यह Johnson company के wheels आते हैं इनकी cost होती है 460 rupees for four pieces ध्यान रखिये मैं आपको अभी जो pieces आपको जो भी wheels दिखा रहा हूं उनके जो pricing आपको बता रहा हूं वो that is for four sets four pieces के range में है यह उसके बाद कोई बंदा कहते है कि मे brake के लिए हमारे पास इसमें भी we have the option कि हम brake लगा के इसको wheel को jam कर सकते हैं अब इन wheels के अंदर एक speciality और है इसमें brake जो लगती है वो two way लगती है एक तो यह देखिए यहां से भी घूम रहे है और यहां से भी घूम रहे है अगर मैं यहां पे brake लगाता हूं इसको तो आप द दो पीस आते हैं आपके stable वाले दो पीस आते हैं विद ब्रेक यह इसलिए विकॉस जो मुवमेंट होती है मुवमेंट देने के लिए हमें चाहिए होता है बैक वील्स पर ब्रेक लग जाती है ताकि हमारी मुवमेंट रिस्टिक्ट हो सके अब कईयों में क्या आता है किसी इसने फिटिंग अलड़ी होती है तो इस पेशल इसको हम बोलते हैं गुली वील तो गुली वील के अंदर क्या आता है आपकी जो अलड़ी फिटिंग है उसमें स्क्रू टाइट होके आपका वील यह अंदर फिक्स वजाता है आपको और लगाने की जूरत नहीं है और कईय प्राइवरी फिर्स यह आते हैं 460 रूप़े के 420 और येवादय आते हैं पांसासर हाटूरुपे के 2 प्लस 2 का सेट बन जाता है प्रेंक की सीरीज में चलते हैं 4 इंच में हमारे पास एता है जो ऊंछे बार हेवी ट्रंक एंड पेटियां जो होती है हमारे पहले यूज होती थी उसमें भी यूज हो जाता है कई लोग कहते हैं कि हमें बड़ा ही स्मूथ फंक्शनिंग वाला वील चाहिए तो स्मूथ फंक्शनिंग के लिए इस वील के अंदर अगर आप देखो इसके अंदर बे में अगर कोई लग्ए हों है इसको बोलता है तंदूर वील क्यूंकि इसको है विट को झापकर लेता है यहां से वेंड कर लीजीए यहां से चया प्रू से ठाइड कर लेजिए लिस्वील इस नोना संदूर वी खेर, घरों में भी लोग बहुत लगाते हैं इस चीज़ को एन फैक्टरिज में चलता ही है अब इसी में अगर कोई कहता है हमने पास जॉंसन में भी सेम क्वालिटी आती है जो मैं आपको थ्री इंचिस के वी दिखाए थे उसमें हमारे पास फूर इंचिस में भी आते हैं विद ब्रेक और विद ब्रेक प्राइजिंग अगर तीन चार इंच की बात करें बहुत मेजर डिफरेंस नहीं आता है इसके अंद अब इनका जो कॉस्ट है बहुत वेरी करती है कि हमें किस कॉलिटी में चाहिए फॉक्सिमिटल इनकी जो कॉस्ट है वह पड़ती है तीन सो सारी तीन सो के रिंच में यह वाले वील्स आते हैं और इसमें अगर आप देखें इसमें ब्रेक सिस्टम भी है हमारे पास विद ड अब आगे जाके उसी चार इंच के अंदर हमारे पास एक चार दो हैवी डूटी वील्स और आ गए है इसमें भी हमारे पास टू राइटी हैं ब्रेक प्लस नॉन ब्रेक इनका प्राइज अगर हम इसकी बात करें तो इसका प्राइज आता है डाट इस वन नाइंटी अब नेक्स्ट हम चलते हैं नेक्स्ट अगर हम आएं और वील्स के ऊपर तो यह देखिए हमारे हैं 6 inches के अंदर वील 6 inches में भी दिखिए यह सब सेट्स आप वराइटीज हैं अगें अकॉर्डन टू वेट हमारे से लोग इसको पुर्चेस करते हैं कि वेट के साफ से इसको कैसे लिया जाए सेम स्ट्रक्चर विद ब्रेक विदाउट इनका जो प्राइजिंग है जो मैंने नोटिस किया है अब हमारे पास जो वील है यह अगर आप इसको यहां से लेते हैं तो जितने बरजी का बेची अगर आप यहां से लें नेक्स्ट आता है आपके पास हेवी डूटी वील अब यह जितना भी इसका अगर भदन देखिए आप बहुत भरी वील आईए इसको बलते हैं इस वील के अंदर अगर आप देखें फड़ा फोकस करें बेरिंग भी होते हैं इसके अंदर ताकि स्मूथनेस रहे और इसकी जो प्लेट है बहुत हेवी होती है जितना मर्जी लोड डाल लो यह वील आपकी स्मूथनेस को और बिछे फरश के उपर ज्रीट बनी डालता है रबड आई यह सारी तो छे दो इसका साइज है है यह अकेला वील भी मिल जाता है अब इस पूरे इस वील की जो कॉस्ट है व पास पास जो होती है यह भी एमस प्लेट में है उससे और हैवी हो गया अब कई पर ऐसा होता है कि बहुत ज्यादा लोड होता है तो बहुत ज्यादा लोड के लिए हमारे पास एक स्पेशल हेवी डूटी वर्जन दाते हैं यह 12 इंच का वील तो आप देख सकते हैं कि पर बैकेटिंग होती है उसमें यह वाले वील यूद्ध होते हैं बड़ा वेरीगेट लगाने तो इसमें साइज उसका बढ़ जाता है अगर आप कॉस्टिंग की बात करें यह वाला वील अप्रॉक्सिमेटली 120-150 की रेंज का होता है और यह सोड़ा उससे उपरा जाता है अगर आप यह देखें यह बड़ा स्पेशलाइज वील होता है कई बार पूरी की बूरी बिल्डिंग्स के अंदो शट्रिंग लगती है उसको मूफ करने के लिए वील होता है इसमें भी हमारे पास ब्रेक और विदाउट ब्रेक दोनों ऑप्शन होते हैं अगर मैं इसकी लगा दूंगा तो यह सारा का सरव ब्लॉक हो जाएगा यह एडस्टमेंट्स करने हैं पप्लिंग्स की तो वह भी है इस विल को अगर आप देखें बहुत ही स्पेशलाइज़ वील है और कोस्ट अगर आफ देखें बहुत नौमिल सी रेंज हैशियम उन्टे और स्टीर च तो आप देखें कि होलसेल हाडवेर में अगर आप लेना चाहें चीज़ें तो बहुत ही कॉस्ट एफेक्टिव में आपको यह मिल सकती है तो तो फ्रेंड्स देखा आपने कि कितनी हुज वराइटी है बुबन जी के पास कास्टर वील्स की एक छोटे से लेके जो एक स्मॉल वील होता है हमारा जो हमारी किचन हाउस होल्स में यूज होता है और बड़े से बड़ी इंडस्ट्री में जो यूज होता है आप वो देख सकते हैं तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए गा जुड़े नमबर दिया गया है आप उस पर वट्सब कर सकते हैं कोल कर सकते हैं फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब थैंक्यू है